हेलो एवरीवन, 2023 में जितनी भी वुमेन रही हैं न्यूज़ में, Current affairs में टॉप क्वेश्चंस के साथ उन सबको डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, फर्स्ट वुमेन चेयरपर्सन ऐसी कौन बन गई हैं जो कि हेड करेंगी रेलवे बोर्ड को? रेलवे बोर्ड का नेतृत्व करने वाली पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? इनका नाम है जया वर्मा सिन्हा, ये बनी है और ये अपॉइंट ये जो है हेड करेंगी रेलवे बोर्ड को। फर्स्ट वुमेन चेयरपर्सन बन गई हैं और 118 साल की हिस्ट्री में ऐसा पहली बार हुआ है कि कोई महिला जो है हेड कर रही है रेलवे बोर्ड को। रेलवे बोर्ड की यदि बात की जाए तो यह एस्टेब्लिश हुआ था 1905 को। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। Who has made history by becoming the first Muslim female federal जज इन यूएस हिस्ट्री? अमेरिकी इतिहास में पहली मुस्लिम महिला संघीय न्यायाधीश बनकर किसने इतिहास रचा है? तो नुसरत चौधरी जो है इन्होंने इतिहास रच दिया है क्योंकि first Muslim female federal जज यूएस में ये बन गई हैं और इनको अपॉइंट किया गया था जॉय बिडेन के द्वारा। फर्स्ट मुस्लिम वुमेन तो ये हैं ही, इसके अलावा फर्स्ट बांग्लादेशी अमेरिकन भी हैं जो कि सर्व करेंगी as a federal जज। फर्स्ट एवर WHO की director general special envoy for climate change and health कौन बन गई हैं? तो जलवायु परिवर्तन और स्वास्थ्य के लिए WHO के पहले महानिदेशक विशेष दूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो WHO की डायरेक्टर जनरल ये बन गई हैं क्लाइमेट चेंज एंड हेल्थ के लिए Vanessa Kerry, option A. WHO World Health Organization की यदि बात करें तो ये इसका फॉर्मेशन हुआ था 7 अप्रैल 1948 को। यूनाइटेड नेशन की स्पेशलाइज्ड एजेंसी है ये WHO। हेडक्वार्टर इसका जिनेवा स्विट्जरलैंड में है और इसके हेड है टेड्रोस अडाहानोम। ओके, आगे बढ़ते हैं। First women director of IIT Zanzibar कौन बन गई हैं? तो आईआईटी जांजीबार की पहली महिला निदेशक बनी है प्रीति अगहालम, ऑप्शन सी। तो आपको पता है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी जो है तंजानिया में भी खुला था, इसका जो कैंपस था तंजानिया में इंटरनेशनली खुला था, तो इसकी जो फर्स्ट वुमेन डायरेक्टर बन गई हैं वो बन गई हैं Preeti, option C. First women जो कि लेड करेंगी यूएस नेवी को कौन नॉमिनेट हुई हैं ये? तो अमेरि-, अमेरिकी नौसेना नौसेना का नेतृत्व करने वाली पहली महिला के रूप में ये बनी है लीजा फ्रेंसेटी। इनको नामांकित किया गया है लीजा फ्रेंसेटी को first women to lead the US navy. Who is India's first female chargé d'affaires in the Pakistan? Pakistan में भारत की पहली महिला प्रभारी कौन है? तो ये है option B Geetika Srivastava. Currently serve कर रही हैं ये जॉइंट सेक्रेटरी के रूप में at the headquarters of the ministry of external affairs. ये सक्सीड करेंगी सुरेश कुमार को, यानी कि इनसे पहले सुरेश कुमार थे जो कि इस पोस्ट पे थे और अब ये बन गई हैं।
मिस अर्थ इंडिया 2023 कौन है? तो ये बन गई हैं प्रियन सेन, राजस्थान से हैं ये, जयपुर राजस्थान से। 20 ईयर ओल्ड स्टूडेंट हैं जो कि डांसर हैं और प्लेयर भी हैं। और इसके अलावा ये मिस अर्थ 2023 पेजेंट जो कि वियतनाम में होगा दिसंबर में इस साल, उसमें ये इंडिया को रिप्रेजेंट करेंगी। फेमिना मिस इंडिया 2023 पेजेंट किसने जीता है? तो ये जीता गया था नंदिनी गुप्ता के द्वारा। नंदिनी गुप्ता भी राजस्थान से हैं और इन्होंने अपने नाम कर लिया है ये खिताब फेमिना मिस इंडिया वर्ल्ड 2023 का। इसमें फर्स्ट रनर अप कौन है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यानी कि इन इस उन्होंने किनको हराया है, दूसरे नंबर पे कौन था? तो श्रेया पुंज जो कि दिल्ली से हैं, ये फर्स्ट रनर अप थी और सेकंड रनर अप है मणिपुर से थोनोजाम स्टेला लोबांग। थर्ड प्रेसिडेंट ऐसे कौन बन गए हैं जिन्होंने सॉर्टी को फ्लाई किया है on a Sukhoi fighter jet. Sukhoi fighter jet पर उड़ान भरने वाले तीसरे राष्ट्रपति कौन बनी हैं? तो ये बन गई हैं द्रौपदी मुर्मू, ऑप्शन बी, जिन्होंने जो है हवा, जिन्होंने जो है जेट उड़ाया है, तो ये बन गई हैं द्रौपदी मुर्मू, तीसरी राष्ट्रपति ऐसी बन गई हैं। Young urologist of the year award जो है किसको मिला है by the American urological association? तो ये मिला है डॉक्टर नित्या अब्राहम को, ऑप्शन बी। ये इंडियन अमेरिकन फिजिशियन है और प्रोफेसर हैं। फर्स्ट फीमेल ऐसी कौन बन गई है जो कि अंपायर बन गई है in the ICC men's T twenty I cricket? तो ये बनी थी ऑप्शन ए किम कॉटन। किसने सिल्वर मॉडल मेडल जीता है इन द वुमेन 68 किलोग्राम की कैटेगरी में एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप 2023 में, जो कि अस्ताना कजाकिस्तान में हुई थी? तो इन्होंने जीता है निशा दहिया ने। और वुमेन्स की 68 किलोग्राम की कैटेगरी में कौन सी प्रतियोगिता थी उसका नाम याद कर लीजिए, एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप 2023 कहाँ पे हुई थी? अस्ताना कजाकिस्तान में। यूनियन आयुष मिनिस्टर ने ऑर्गेनाइज किया था एक नेशनल कॉन्फ्रेंस फीमेल इनफर्टिलिटी पे, तो कहाँ पे किया था? नई दिल्ली में किया गया था, किया गया था ये। Rani's girls hockey turf stadium कहाँ पे लोकेटेड है? तो ये लोकेटेड है जी ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश में। सीडब्ल्यूजी चैंपियन जो है संजीता चानू, इनको बैन कर दिया गया था नाडा के द्वारा कितने साल के लिए? क्योंकि ये जो है ड्रग लेती हुई पाई गई थी, तो कोई डोपिंग करता हुआ पाया जाता है खिलाड़ी, तो उसको नाडा के द्वारा बैन कर दिया जाता है, तो ये चार साल के लिए बैन कर दी गई हैं। दो बार इन्होंने कॉमनवेल्थ गेम जीत लिया था, वेट लिफ्टर हैं ये, और इनको चार साल के लिए बैन कर दिया गया है नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी के द्वारा, क्योंकि पॉजिटिव टेस्ट हुआ और ये जो है टेस्ट पॉजिटिव पाई गई थी, जो है जो कि बैन ड्रग है उसको लेती हुई पाई गई थी। Which agency did astronaut Christina Koch belong to when she became the first woman to go around the moon? अंतरिक्ष यात्री क्रिस्टीना कोच किस कंपनी की जगह एजेंसी कर लीजिए की थी जब वह चंद्रमा के चारों ओर जाने वाली पहली महिला बनी? तो ये जो है नासा से बिलोंग करती हैं, ऑप्शन सी नासा एजेंसी। तो फर्स्ट वुमेन ऐसी बन गई हैं जो कि गो मून के अराउंड जा रही हैं। भगवानी देवी डाक जो डागर है, इन्होंने कौन से गेम में एक्सेल किया है? तो एथलेटिक्स से बिलोंग करती हैं ये। 95 ईयर ओल्ड की हैं।
तो जिस एज में जो है लोग जो होते हैं वो रेस्ट करते हैं, उस एज में ये एक्सेल कर रही हैं गेम्स में, तो बहुत इंस्पिरेबल बात है ये। तो गोल्ड मेडल तीन जीते हैं इन्होंने कंट्री के लिए नाइन्थ वर्ल्ड मास्टर एथलेटिक्स में, जो कि पोलैंड में हुई थी ये प्रतियोगिता। First Miami Open crown recently किसने जीता है? तो ये जीता गया है पेट्रा पेट्रा किविटोवा के द्वारा। तो चेस प्लेयर हैं ये पेट्रा किविटोवा, इन्होंने कजाकिस्तान की एलेना रायबकिना को डिफीट किया था, जो कि बहुत ही फेमस प्लेयर हैं ये, और पहला खिताब अपने नाम कर लिया है। अंजलि शर्मा कौन से स्टेट की हैं जिन्होंने माउंट किलिमंजारो को फतेह किया है अफ्रीका में लौंछारी पहन के? लौंछारी इनका जो ट्रेडिशनल वियर है उसको ही पहन के इन्होंने माउंट किलिमंजारो को फतेह किया है। तो कौन से स्टेट से हैं ये? तो अंजलि शर्मा जो है हिमाचल प्रदेश से हैं, ऑप्शन बी। किसने गोल्ड जीता है 48 किलोग्राम की कैटेगरी में IBA women's world boxing championship 2023 में? तो ये जीता है नीतू घनघास ने। 48 किलोग्राम की कैटेगरी में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। कौन सी प्रतियोगिता में जीता है? IBA women's world cup world boxing championship में, जो कि नई दिल्ली में हुई थी प्रतियोगिता, केडी जादव हॉल में। कौन से शहर में रानी कमलापति रेलवे स्टेशन जो है लोकेटेड है, जो कि रिसेंटली खबरों में था? तो रानी कमलापति रेलवे स्टेशन भोपाल में है। तो प्राइम मिनिस्टर ने यहाँ से फ्लैग ऑफ की थी वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन, जो कि भोपाल और नई दिल्ली के बीच चलने वाली है। किसने गोल्ड मेडल जीता था वर्ल्ड वुमेन्स बॉक्सिंग चैंपियनशिप में ऑस्ट्रेलिया की कैटलिन परकर को हराकर इन द 75 किलोग्राम की कैटेगरी में? तो ये जीता था लोवलिन बोर्गिन ने। गोल्ड मेडल जीता था वर्ल्ड वुमेन्स बॉक्सिंग चैंपियनशिप में, ऑस्ट्रेलिया की कैटलिन परकर को हराया था 75 किलोग्राम की कैटेगरी में। ठीक है, याद रखना। और लॉबी लॉवलीना बोर्गोन जो है ये इंडियन बॉक्सर हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी इंटरनेशनल बैंक ने अपॉइंट किया है former Brazilian president Dilma Vana Rousseff को अपना नया प्रेसिडेंट? तो ये किया गया है एनडीबी के द्वारा, न्यू डेवलपमेंट बैंक ने अपॉइंट किया है former Brazilian president Dilma Vana Rousseff को न्यू प्रेसिडेंट। इंडिया की एम्बेसडर सी चेंजेस क्लाइमेट के लिए कौन अपॉइंट हुई हैं? तो इनका नाम है श्रेया घोड़ावत। संगीता कल संगीता कलानिधि अवार्ड जो है इसके लिए किसको सिलेक्ट किया गया है, किसको मिला है संगीता कलानिधि अवार्ड 2023 का? तो ये मिला है बॉम्बे जयश्री को। In which state Padam Lakshmi जो है फर्स्ट ट्रांसजेंडर बन गई हैं जो कि इनरोल हुई हैं बार काउंसिल ऑफ स्टेट में। तो पहली महिला लॉयर जो कि इनरोल हो रही है बार काउंसिल ऑफ स्टेट में, इनका नाम है पदम लक्ष्मी। कौन से स्टेट में इनरोल हुई हैं? केरल में। एशिया की पहली वोमेन लोको पायलट जिन्होंने ऑपरेट किया है वंदे भारत को, तो ये कौन है, इनका क्या नाम है? सुरेखा यादव।
कौन से स्टेट की पहली वुमेन मिनिस्टर हैं जिनका नाम है सलोथु ओनु क्रूज, जिन्होंने महिला दिवस की पूर्व संध्या पर पद ग्रहण किया है? तो ये है नागालैंड की और मिनिस्टर हैं, तो इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। इंडिया की ट्रिपल जंपर हैं ऐश्वर्या बाबू, जिनको बैन कर दिया गया है नाडा के द्वारा कितने साल के लिए? तो ये बैन कर दिया गया है चार साल के लिए। तो जैसे मैंने आपको बताया, कोई ऐसी ड्रग लेता हुआ पाया जाता है जो कि बैन है तो उसको बैन कर दिया जाता है। मोस्ट एक्सपेंसिव प्लेयर जो है डब्ल्यूपीएल में कौन बन गई हैं जिन्होंने 3.4 करोड़ रुपए के साथ बिड की है आरसीबी के द्वारा, तो ये बन गई है स्मृति मंधाना, इंडियन क्रिकेटर हैं ये। मेंटोर कौन चुनी गई है आरसीबी वुमेन्स टीम की? तो ये चुनी गई है ऑप्शन सी सानिया मिर्जा। इन्होंने टेनिस से रिटायर ले लिया था after Australian Open 2023। Champion of the earth award UN के द्वारा किसको मिला है रिसेंटली? तो ये मिला है पूर्णिमा देवी वर्मन को। किस कैटेगरी में मिला था? एंटरप्रेन्योरियल विजन कैटेगरी में मिला था। ये हरगिला आर्मी को लेड करती हैं। यूएन का हाईएस्ट एनवायरमेंटल ऑनर है ये, और इस व्यक्ति को दिया जाता है जिसने अपने एक्शंस के द्वारा कुछ ट्रांसफॉर्मेटिव एक्शंस लिए हैं और कुछ ऐसा किया है ताकि इकोसिस्टम की जो हेल्थ बिगड़ी हुई है उसको अच्छा सुधारा जाए। Pandit Hariprasad Chaurasia life time achievement award किसको मिला है रिसेंटली? तो ये मिला है डॉक्टर प्रभात रे को। प्रभात रे एक इंडियन क्लासिकल वोकलिस्ट हैं किराना घराना से। इनको पद्मश्री 1900 में मिला था, पद्म भूषण 2002 में मिला था एंड पद्म विभूषण इनको 2022 में मिल चुका है। फर्स्ट इंडियन वुमेन जिन्होंने क्लाइंब किया है mountain Everest without oxygen support, तो बहुत बड़ी बात है। किसने किया है? तो ये किया है प्याली बसक ने, वेस्ट बंगाल से है ये। First ever women director general council of scientific and industrial research की, जिसकी शॉर्ट फॉर्म है सीएसआईआर, कौन बनी है? तो सीएसआईआर की पहली वुमेन डायरेक्टर जनरल बनी है Nallathambi Kalaisevvi. Currently involve है development of practically viable sodium ion या फिर लिथियम सल्फर सल्फर बैटरीज में। फर्स्ट वुमेन ऑफिसर जो कि ऑपरेशनली डिप्लॉय हुई है सियाचिन में, कौन बनी है ये? तो इनका नाम है Shiva Chauhan. Madhabi Puri Buch first female chairperson बनी थी, किसकी बनी थी? ऑप्शन सी सेबी की बनी है ये, option C. Kenya ladies open title 2023 golf tournament जो कि विपिंगो रिज केन्या में हुए थे, किसने जीता है ये? तो ये जीता गया है ऑप्शन ए अदिति अशोक ने। केन्या की बात करें तो कंट्री है ये ईस्ट अफ्रीका में, कैपिटल सिटी है इसकी नैरोबी, करेंसी इसकी केन्यान शिलिंग है। लेक टर्काना वर्ल्ड की जो कि लार्जेस्ट डिजर्ट लेक है ये जो है यहाँ पे लोकेटेड है। इसके अलावा फर्स्ट वुमेन जो कि नोबेल पीस प्राइज जीता था वो भी केन्या से थी, जिनका नाम था बंगारी मूटा मथई।
फर्स्ट ब्लैक वुमेन जज कौन बन गई है जो कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ यूएसए में सर्व कर रही हैं? तो ये बनी है option B Ketanji Brown Jackson. First women combat pilot army में कौन बनी है? तो ये बनी है अभिलाषा बराक, हरियाणा से है ये, फर्स्ट वुमेन कॉम्बैट पायलट बन गई है आर्मी में। फर्स्ट फीमेल सिख जज यूएस में कौन बनी है? तो ये है option A Manpreet Monika Singh. First female prime minister of Italy कौन बनी है? ये बनी है option A Giorgia Meloni. Katalin Novak जो है फर्स्ट फीमेल प्रेसिडेंट बनी है कौन सी कंट्री की? हंगरी की। इक्वेटोरियल गुनिया ने भी अपॉइंट किया है मैनुएला रोका बोटे को अपनी पहली फीमेल पीएम, ठीक है, ये भी याद कर लीजिए। फर्स्ट वुमेन चेयरपर्सन सेबी की बनी है माधवरी Madhabi Puri Buch. First female cricketer जिन्होंने रिसीव किया है खेल रत्न अवार्ड ये है Mithali Raj. First female DG of the World Trade Organization बनी है Ngozi Okonjo Iweala. Para sports of the year award किसने जीता था? तो ये जीता था अवनी लेखारा ने। राजस्थान से बिलोंग करती हैं, शूटिंग से जो है खेल से संबंधित हैं। गोल्ड मेडल इन्होंने टेन मीटर एयर राइफल में जीता था, ब्रॉन्ज मेडल फिफ्टी मीटर राइफल में जीता था। इसके अलावा मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड इनको 2021 में मिला था एंड पद्मश्री 2022 में मिला था। First women president Indian Olympic Association की बनी है option B PT Usha. Indian Olympic Association की बात करें तो 1927 को फाउंड हुआ था, हेडक्वार्टर इसका नई दिल्ली में है। इसका काम है, रिस्पॉन्सिबल है ये एथलीट सेलेक्ट करने के लिए जो कि रिप्रेजेंट कर, करें इंडिया को ओलंपिक्स गेम्स में, एशियन गेम्स में और अदर इंटरनेशनल एथलेटिक्स मीट्स में। फर्स्ट फीमेल रेफरी मेंस की फुटबॉल वर्ल्ड कप में कौन बनी है? तो ये है option A Stephanie Frappart. First women chief secretary Telangana की बनी है Shanti Kumari. First native American women जो कि स्पेस में जाएंगी नासा मिशन में, वो बनी है Nicole Mann. Australian Open 2023 women's single title जीता गया था अरियाना सबलेंका के द्वारा। इन्होंने डिफीट किया था एलन रायबकिना को जो कि कजाकिस्तान की हैं और एडिशन इसका 111वां था। मेंस सिंगल में नोवाक जोकोविच ने जीता था जो कि सर्बिया के प्लेयर हैं। और grand slam level tennis tournament ये होता ये हुआ था मेलबर्न पार्क में, हार्ड कोर्ट पे खेला जाता है ये। स्टेट आइकन बिहार की इलेक्शन कमीशन के द्वारा किसको नियुक्त किया गया है? तो मैथिली ठाकुर को। Recent brand ambassador Gulf Oil lubricant की बनी है जो है ऑप्शन ए स्मृति मंधाना बनी है। ब्रांड एम्बेसडर प्यूमा इंडिया की चुनी गई है हरमनप्रीत कौर। और chairperson competition commission of India की बनी गई है option A Sangeeta Verma. First female president TTFI की बनी है ऑप्शन सी मेघना अहलबात। टीटीआई की टीटीएफआई की फुल फॉर्म है table tennis federation of India. Found हुआ था 1926 को, हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। न्यू चीफ सीबीएसई की बनी है Nidhi Chhibber, option B. Fearless governance book लिखी गई थी किरण बेदी के द्वारा।
India India's women unsung hero book has been written by, तो भारत की वुमेन अनसंग हीरो पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखी गई है मीनाक्षी लेखी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has scaled Mount Annapurna world's tenth highest peak? किसने दुनिया की दसवीं सबसे ऊंची चोटी माउंट अन्नपूर्णा पर चढ़ाई की है? तो प्रियंका मोहिते ने। तो फर्स्ट इंडियन वुमेन बन गई है जिन्होंने फाइव पीक्स को स्केल किया है अब 8000 मीटर। ऑल्सो रेसिपेंट हैं ये टेंजिंग नोर्गे एडवेंचर अवार्ड की 2022 के। First women vice vice chancellor JNU की कौन अपॉइंट हुई हैं? तो ये अपॉइंट हुई हैं शांति श्री धुलीपुड़ी पंडित। नेक्स्ट क्वेश्चन है, chairperson press council of India की कौन अपॉइंट हुई हैं? तो ये अपॉइंट हुई हैं Ranjana Prakash Desai. Golden book award 2023 और नाउ यू ब्रीथ के लिए किसको मिला है? तो ये मिला है ऑप्शन बी राखी कपूर को। ये क्वेश्चन लास्ट है, इसका कमेंट में सही उत्तर बताना। माधवीपुरी बुच कौन जो है फर्स्ट फीमेल चेयरपर्सन बनी है कहाँ की? तो इसी के साथ ही वीडियो समाप्त होती है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक कीजिए एंड चैनल को subscribe. Thank you so much for watching this video.